दक्ष परमपिता ब्रह्मा जी के पुत्र थे, जो ब्रह्मा जी के उन प्रथम छह पुत्रों में से थे जो प्रजापति कहलाते थे। अधिकांश पुराणों में दक्ष से संबंधित दो अलग-अलग संदर्भ मिलते हैं। कुछ पुराणों में दोनों को एक ही व्यक्ति के रूप में प्रस्तुत किया गया है, जबकि अन्य पुराणों में इन्हें अलग-अलग व्यक्तित्व माना गया है। कहानियों में दोनों की कथाएं अक्सर उलझी हुई मिलती हैं। वास्तव में दक्ष केवल एक ही थे, लेकिन उनका जीवन दो चरणों में विभाजित था। पहला चरण दक्ष के यज्ञ के समय उनकी मृत्यु तक सीमित है, जिसे पहले दक्ष का अंत कहा जा सकता है। दूसरा चरण उनकी पुनर्जन्म के साथ शुरू होता है। दक्ष का संक्षिप्त विवरण जो इन दोनों चरणों को समाहित करता है वह निम्नलिखित है। सर्वप्रथम जानते हैं कि दक्ष का जन्म कैसे हुआ। ब्रह्मा जी ने अपनी मानसिक शक्ति से सात महर्षियों को उत्पन्न किया, जो इस प्रकार हैं: मरीचि, अंगिरस, अत्रि, पुलस्त्य, वशिष्ठ, पुलह और क्रतु। ब्रह्मा जी के मन से उत्पन्न होने के कारण इन सभी को उनके मानस पुत्र भी कहा जाता है। इसके बाद ब्रह्मा जी के क्रोध से रुद्र का जन्म हुआ। उनकी जांघ से नारद, उनके दाहिने अंगूठे से दक्ष, मन से सनकादि और उनके बाएं अंगूठे से एक पुत्री वीरणी, जिसे असिक्नी भी कहा जाता है, उत्पन्न हुई। दक्ष का तप और विवाह। दक्ष ने विंध्य पर्वत पर कठोर तपस्या की। भागवत पुराण स्कंद आठ में उल्लेख है कि महाविष्णु जी ने दक्ष के सामने प्रकट होकर उन्हें असिक्नी को पत्नी के रूप में प्रदान किया। दक्ष के जीवन का पहला चरण। देवी भागवत स्कंद सात के अनुसार दक्ष और उनकी पत्नी असिक्नी से कई पुत्र उत्पन्न हुए। अंततः उनकी एक पुत्री सती का जन्म हुआ, जो भगवान शिव की पत्नी बनी। एक बार दक्ष ने बृहस्पति सवन नामक यज्ञ का आयोजन किया। इस यज्ञ में उन्होंने अपनी पुत्री सती और उनके पति शिव को आमंत्रित नहीं किया। विभिन्न पुराणों के अनुसार दक्ष द्वारा सती और शिव को ना बुलाने के तीन प्रमुख कारण दिए गए हैं। पहले कारण का वर्णन हमें देवी भागवत पुराण स्कंद सात में मिलता है। इसके अनुसार दुर्वासा ऋषि ने देवी जगदम्बिका की उपासना कर उनसे एक दिव्य पुष्पहार प्राप्त किया था। यह हार उन्होंने दक्ष को भेंट कर दिया। दक्ष ने उसे अपनी कक्ष में रख दिया और उस माला की अद्भुत सुगंध का आनंद लेते हुए उन्होंने अपनी पत्नी के साथ रति क्रिया की, जिससे वह पवित्र माला अपवित्र हो गई। भगवान शिव और देवी सती को ये बात पता चली, जिससे उन्होंने दक्ष को डांटा। इस अपमान को दक्ष ने अपने मन में रख लिया और यज्ञ में भगवान शिव और सती को ना बुलाने का निर्णय लिया। दूसरे कारण का वर्णन वामन पुराण अध्याय दो में मिलता है। एक समय जब अहंकार से भरे हुए भगवान ब्रह्मा का मस्तक महादेव ने काट दिया था, तो कटे हुए सिर ने शिवजी को क्रोधपूर्वक श्राप दिया और वह उनके हाथ से चिपक गया। भगवान शिव इसे त्याग नहीं सके। ब्रह्म हत्या के कारण ब्रह्मा जी ने शिवजी को अपवित्र घोषित कर दिया। दक्ष ने भगवान शिव को अपवित्र मानते हुए उन्हें यज्ञ में आमंत्रित नहीं किया। तीसरे कारण का वर्णन हमें भागवत पुराण स्कंद सात में मिलता है। इसके अनुसार प्राचीन काल में प्रजापतियों ने एक यज्ञ का आयोजन किया। इस यज्ञ में ब्रह्मा, विष्णु और शिव तीनों उपस्थित थे। यज्ञ में दक्ष, जो प्रजापतियों में से एक थे, विशेष रूप से आमंत्रित थे। जब दक्ष यज्ञ मंडप में प्रवेश कर रहे थे तो उनके दामाद शिव ने उनके सामने खड़े होने का शिष्टाचार नहीं दिखाया। भगवान शिव के इस व्यवहार को दक्ष ने उनका अहंकार समझा और क्रोधित हो गए। दक्ष ने तभी भगवान शिव से प्रतिशोध लेने का निश्चय किया और एक विशेष यज्ञ बृहस्पति सवन यज्ञ का आयोजन किया। इस यज्ञ में दक्ष ने ना तो भगवान शिव को और ना ही अपनी पुत्री सती को आमंत्रित किया। देवी सती को जब पता चला कि उनके पिता दक्ष यज्ञ कर रहे हैं तो वे बिना निमंत्रण के ही यज्ञ स्थल पर पहुंच गई। वहां पहुंचने पर दक्ष ने उनकी ओर देखा तक नहीं। अपने पिता द्वारा इस अपमान से आहत सती का हृदय टूट गया। उन्होंने वहीं अग्नि प्रज्वलित की और उसमें कूदकर अपने प्राण त्याग दिए। भगवान शिव को जब इस घटना का पता चला तो वे अत्यंत क्रोधित और शोकग्रस्त हो गए। उन्होंने अपनी जटाओं को पृथ्वी पर पटका, जिससे दो भयंकर प्राणी वीरभद्र और भद्रकाली उत्पन्न हुए। ये दोनों दक्ष के यज्ञ स्थल पर पहुंचे और वहां सब कुछ नष्ट कर दिया और दक्ष को पकड़कर उसका सिर काट दिया। देवताओं और ब्रह्मा जी ने भगवान शिव से दक्ष को पुनर्जीवित करने का अनुरोध किया। जब दक्ष का सिर खोजने पर भी नहीं मिला, तब ब्रह्मा जी ने एक बकरे का सिर लेकर दक्ष के धड़ पर लगा दिया। इस प्रकार दक्ष को पुनर्जीवन मिला। दक्ष के यज्ञ के बाद उनके जीवन के बारे में अधिक जानकारी उपलब्ध नहीं है। इसी के साथ दक्ष के जीवन का पहला चरण समाप्त हो गया। इसके बाद दक्ष के जीवन का दूसरा चरण आया। ब्रह्मा जी द्वारा सृजित प्रचेता, जो राजा बर्हिष के दस पुत्र थे, एक बार कठोर तपस्या में लीन थे। इसी दौरान पृथ्वी पर कृषि की उपेक्षा हुई, जिसके कारण विशाल वृक्षों का घना जंगल फैल गया। यह जंगल इतना घना था कि उसकी शाखाओं और पत्तों ने आकाश को ढक दिया और वायु का प्रवाह तक बाधित हो गया। यह स्थिति दस हजार वर्षों तक बनी रही। तपस्या समाप्त होने के बाद प्रचेता समुद्र से बाहर आए और जब उन्होंने इस विशाल जंगल को देखा तो उन्हें अत्यधिक क्रोध हुआ। उनके मुख से अग्नि और वायु प्रकट हुई, जिससे जंगल के अधिकांश वृक्ष नष्ट हो गए। उस समय सोमदेव वहां आए और उन्होंने प्रचेताओं को शांत किया और उनसे बोले, राजाओ, अपने क्रोध को नियंत्रित करो। मैं वृक्षों और आप लोगों के बीच संधि कराऊंगा। वृक्षों से उत्पन्न एक सुंदर कन्या मारीशा मेरी दत्तक पुत्री है। मैं उसे आपकी पत्नी के रूप में प्रदान करता हूँ। मारीशा के गर्भ से आपके और मेरे अंश के सम्मिलन से महान और बुद्धिमान प्रजापति दक्ष का जन्म होगा। सोमदेव की बात मानकर प्रचेताओं ने मारीशा से विवाह किया और उनके पुत्र के रूप में प्रजापति दक्ष का जन्म हुआ और यहीं से दक्ष के जीवन के दूसरे चरण का आरंभ हुआ।
दक्ष द्वारा प्रजा की रचना। एक बार ब्रह्मा जी ने दक्ष को प्रजाओं की सृष्टि का आदेश दिया। आदेशानुसार दक्ष ने देवता, ऋषि, गंधर्व, असुर और नाग जैसे विभिन्न प्राणियों की सृष्टि की। लेकिन जब उन्होंने देखा कि इन प्राणियों की संख्या पर्याप्त रूप से नहीं बढ़ रही है, तो उन्होंने नर और नारी के सहचर्य से प्रजा उत्पन्न करने पर विचार किया। दक्ष ने अपनी पत्नी असिक्नी से पांच हजार पुत्रों को जन्म दिया, जिन्हें हर्यश्व कहा गया। जब हर्यश्व प्रजा रचना की तैयारी कर रहे थे तो नारद ने उनसे कहा, हे हर्यश्व, तुम अभी इस संसार के रहस्यों से अपरिचित हो। क्या तुम जानते हो कि पृथ्वी का कोई अंत है या नहीं? पहले ये जानने का प्रयास करो। नारद की बात सुनकर हर्यश्व विभिन्न दिशाओं में चले गए और फिर कभी वापस नहीं आए। इसके बाद दक्ष ने असिक्नी से फिर एक हजार पुत्रों को जन्म दिया, जिन्हें शबलाशव कहा गया, और नारद ने उन्हें भी भटका दिया और वे पृथ्वी के अंत की खोज में गए, परंतु लौटकर नहीं आए। इस घटना से क्रोधित होकर दक्ष ने नारद को श्राप दिया, तुम भी मेरे पुत्रों की तरह ही भटकते रहोगे और तुम्हारा कोई स्थायी निवास स्थान नहीं रहेगा। तब से नारद पृथ्वी पर हमेशा भ्रमण करते रहते हैं। दक्ष की पुत्रियां। दक्ष ने असिक्नी से साठ कन्याओं को जन्म दिया और उनका विवाह निम्नलिखित के साथ किया। धर्मदेव दस कन्याएं, कश्यप तेरह कन्याएं, चंद्रदेव सत्ताईस कन्याएं, अरिष्टनेमी चार कन्याएं, बाहुपुत्र अंगिरस और कृशाश्व प्रत्येक को दो कन्याएं। चंद्रदेव को श्राप। चंद्रमा ने दक्ष की सत्ताईस पुत्रियों से विवाह किया था, लेकिन वे विशेष रूप से रोहिणी के प्रति अधिक प्रेम भाव रखते थे। यह देखकर उनकी अन्य छब्बीस पत्नियां दुखी हो गई और उन्होंने अपने पिता दक्ष से शिकायत की। दक्ष ने चंद्रमा को बुलाकर समझाया कि वे अपनी सभी पत्नियों के साथ समान व्यवहार करें और किसी के साथ पक्षपात न करें। हालांकि चंद्रमा ने इस सलाह को मानने का आश्वासन दिया, लेकिन अपने व्यवहार में कोई बदलाव नहीं किया। कुछ समय बाद रोहिणी को छोड़कर अन्य सभी पत्नियां अपने पिता दक्ष के पास चली गई और वहीं रहने लगी। यह देखकर दक्ष अत्यधिक क्रोधित हुए। उन्होंने चंद्रमा को श्राप दिया कि वह क्षय रोग से अर्थात अत्यधिक दुर्बलता से पीड़ित हो जाएंगे। इस श्राप के प्रभाव से चंद्रमा रोगग्रस्त हो गए और धीरे धीरे उनकी ऊर्जा क्षीण होने लगी। इसका प्रभाव पृथ्वी पर भी पड़ा। सारी वनस्पतियां सूखने लगी और संसार विनाश की ओर बढ़ने लगा। यह देखकर देवताओं ने दक्ष से प्रार्थना की कि वह इस श्राप को कुछ कम करें। दक्ष ने उनकी प्रार्थना को स्वीकार किया और कहा कि चंद्रमा केवल पंद्रह दिनों तक ही क्षय रोग से प्रभावित रहेंगे और फिर धीरे धीरे स्वस्थ होने लगेंगे। चंद्रमा ने प्रभाराज तीर्थ और सरस्वती तीर्थ में स्नान किया, जिससे उनकी स्थिति में सुधार होने लगा। दक्ष के श्राप के कारण ही चंद्रमा के घटने और बढ़ने यानी कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष का आरंभ हुआ। दक्ष के बारे में कुछ अन्य जानकारी। महाभारत के शांति पर्व अध्याय 208 के अनुसार दक्ष प्रजापति का दूसरा नाम कर्ण था। जब सम्राट पृथु ने पृथ्वी का दोहन किया तो दक्ष को प्रजाओं का राजा घोषित किया गया था। दक्ष उन व्यक्तियों में से थे जिन्होंने शरशय्या पर पितामह भीष्म से भेंट की थी। यद्यपि दक्ष को बकरी के सिर के साथ पुनर्जीवित किया गया था, लेकिन पुनर्जीवित होने के बाद उनका उल्लेख पुराणों में नहीं मिलता है। हालांकि दक्ष का पुनः उल्लेख मारीशा के पुत्र के रूप में होता है और ये ये संकेत करता है कि दक्ष की कथा को दो विभिन्न संदर्भों में वर्णित किया गया है। हर हर महादेव। आज के वीडियो में बस इतना ही। आशा करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। कृपया इसे लाइक और शेयर अवश्य करें। किसी भी प्रकार की त्रुटि के लिए आप सबसे क्षमा याचना करते हुए आपसे निवेदन है कि प्रेम पूर्वक परमपिता परमात्मा को मन में धारण करें और बोलें, वैदिक सनातन धर्म की सदा ही जय।